सब्जेक्ट यानी कर्ता। सब्जेक्ट दो तरह के होते हैं, सिंगुलर एक वचन और प्लूरल बहुवचन। जब सब्जेक्ट एक व्यक्ति, एक वस्तु या एक स्थान का बोध कराए तो उसे सिंगुलर एक वचन कहते हैं। जब सब्जेक्ट एक से ज्यादा व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध कराए तो उसे प्लूरल बहुवचन कहते हैं। आई, मैं।
वी, हम लोग। यू, तुम या तुम लोग।
ही, वह पुरुष जाति के लिए। शी, वह स्त्री जाति के लिए। इट, यह निर्जीव के लिए। दे, वे लोग।